प्रश्वागत है आज हम फिर चर्चा करेंगे ओमिक्रॉन की जब बहरत हमारे देश में हो रहा इस वक्त उसको किस नजरिये से देखें खास तोर से कुछ शहर काफी आगे चले गए थे वो क्या स्टेबिलाइज कर रहे हैं उसकी संख्या क्या गटने वाली है कब तक ये लास्ट करेंगी कब तक ये तथाकतित वेव जो हमारे जो एक्सपर्ट है प्रफेसर सतीजीत रत वो अच्छा नहीं शमस्ते शब्द को कहत बरहुत्री किस किन जिनों पे उसको देखके बात करें कि बात ना करें तो किन शहरों में ये बरहुत्री कितनी देर तक जाली रहेगी दूसरे देशों की जो हमारे पास इस वक्साबूत है कुछ matters है उसको देखते हुए हम क्या इसका कना पहली सवाय अभी तो आप वेव म में है और कुछ शहरों खास्तोर से जो metropolitan शहर है उस पर संख्या काफी तेजी से बढ़ा है बुंबाई दिल्ली कलकत्ता अगवाई सबसे पहले की है पर लगता है कि अभी दिल्ली और गुमाई खास्तोर से मुंबाई के numbers कुछ stabilize करने की दिशा में है और शायद थोड़ी सी गिर भी नहीं है तो इसको देखते विए ओमिक्रॉन का आपके दूसरे दुनिया की दूसरे देशों को भी सबूत आपके सामने है तो आप क्या समझते हैं कि ओमिक्रॉन कितना बढ़ेगा हमारे पीछले वैफ के मुताबिक कितने देर तक रहने की संभावना है शेहरों में एक-एक शेहर को अलग-अलग के हिसाब से देखें सबको मिला के दा देखें और इस दिशा में हम क्या समझ सकते हैं कि हमारे तरफ से इंडिविजुली और सरकार के तरफ से क्या पदक्षिफ होनी चाहिए तो प्रबीर आप मजा कर रहे हैं कि मैं बार-बार कहते रहता हूँ कि एक देश व्यापी लहर के नजरियों को लेकर हमने नहीं सोचना चाहिए क्योंकि उसकी उपियोगिता बहुत कम है तो वो मुद्दा यहां पर बिलकुल लागू है इसलिए वहां से शुरुआत करता है जो इस ओमिक्रॉन के दौर में बाकी देशों के आकड़े है उनकी और एक नजर डालें तो सामने आता है कि जैसा कि आपन पहले से कह रहे हैं गाहों गरॉंदों में मुहलों में सार्स क दो विशानू फैलता है तो वैसे इस्थानिक जगह पर इस्थानिक तोर पर फैलने लगता है और ओमिक्रॉन बहुत ज्यादा तेज रफ्तार से फैलने लगता है तो बार-बार यही देखा गया है साउध अफरीका में देखा गया है योरोप के सभी देशों में अब तक पुरिया में देखा गया है कि शहरों में जैसा कि आप कह रहे थे जैसा बंबई में देखा गया है जैसा दिली में जैसा कलकते में कि शहरों में बड़ी तेज रफ्तार से आंकड़े बढ़ने लगते हैं क्योंकि शहरों में एक बार ओमिक्रॉन की नसल गुज गई तो बस मुहलों में बढ़ने लगी और संक्रमन के आखड़े बढ़ने लगी लेकिन जहां एक पहले स्तर के स्थानिक जगहों में आखड़े बढ़ने लगते हैं वो सभी जगह नहीं बढ़ते और जैसे की दिली के बंबई के आखड़े बढ़े थोड़े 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 इधर उधर फैलने लगे जैसा की पूने में हुआ है जैसा की कलकते में हुआ है वहां आखड़े बढ़ने लगे इसी तरीके से ये एक देश्व्यापी लहर नहीं है ये कई लहरे हैं ये स्थ दूसरी स्थानिक जगह पर फैलाव कैसे होता है, इसकी समझ हमें अभी तक इतनी अच्छी नहीं है कि हम कुछ कह पाएं भविश्यवानी कि इस तरीके से आंक्डे बढ़ेंगे, इस जगह अब दूसरी स्तर में आंक्डे बढ़ेंगे वगयरा वगयरा. तो आज के आखलात ये हैं कि महानगरों के आंक्डे बढ़े तो हैं तीज रफ्तार से, लेकिन अब कुछ बढ़न्त थम सी गई हैं. और अगर बाकी देशों के अनुभव को सामने रखें, तो इस बढ़न्त के थमने के बाद आंक्डे कम होने लगेंगे. ये हुई एक बात महानगरों की, लेकिन इस दोरान महानगरों से बाकी आसपास के इलाकों तक उमिक्रॉन की नसल कितनी पहुची हैं, और वहां स्थानिक तोर पर कितना संक्रमन शुरू हुआ हैं, और उसके परिणाम में वहां के आंक्डे उसी रफ्तार से कैसे बढ़ेंगे, कब बढ़ेंगे, कितने बढ़ेंगे, ये देखने वाली बात है. तो ये एक जगह से दूसरी स्थानिक जगह जाने वाली लहरे हैं, एक लहर नहीं. और इस नजरिये से अगर देखें, तो स्थानिक कविद के रोक्ताम के लिए जो नीतियां बनानी है, वो नीतियां भी इस्थानिक नीतियां होनी चाहिए, देश व्यापी नीतियां नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उनके कोई माइन ही नहीं है, बार बार जो एक देश व्यापी लहर को लेकर मैं चिंदित होता हूं, वो इसलिए होता हूं, इसलिए नहीं कि शब्द पांडित्य की बात है चुंकि इसलिए कि इस्थानिक तोर पर नीतियां बननी चाहिए ना कि देश्वयापी या राज्वयापी इस तर पर बननी चाहिए यह आपकी बात बिल्कुल सही है कि इस्थानिक नीतियां होनी चाहिए अब लोकल सेल्फ गरब्मेंट बॉडीज जो है लोकल बॉड जरता की जो बॉडिज है उनको कैसे इंवाल्व करके हमारी पॉब्लिकल पॉलिसी बननी चाहिए वो हमारा अभी भी इस पर काफी खामिया है और यही चीज जो उपर से थोपी जाने की बात होती है उपर से बहुत सारे ऐसे नीतिया थोपी जाती जैसे दिल्ली शहर में करफ पर ऐसे नीतियाब करें तो रात में नहीं घुमती ज्यादा इस तरह के पॉब्लिक हेल्ट पॉलिसी की कोई माइने नहीं है पर इसके छोग है अगर हम इस बात पर आते हैं जो देश व्यापी लहर ना करें पर देश व्यापी संख्या जो है उसको अगर हम अमरीका को यॉरप को देखें तो इस पर लगता है कि इस बार संख्या हमारी जो पीछले बार चार लाख तक पहुंच गई थी उससे काफी बढ़ने की भी संभावना है डव्योच ना गोशना किया है कि वेस्टन यॉरप में हो सकता है जो करीब आधे जनता पता नहीं कहां उनकी की शिकार बन सकते हैं और हमारा देश की अगर पूरी पॉपिलेशन को देखें तो वेस्टन यॉरप से कम नहीं है थोड़ा ज्यादा ही है तो यह आधा शब्द जो है वड़ा खौफनाक है वड़ा डरावने तो आपको क्या लगता है इस तरह की कोई भविश्यवानी के खास माने है या यह सिर्फ हवाई बात है इस वाकत जी उसमें खेर बिलकुल हवाई बाते तो नहीं हैं लेकिन बिलकुल अचूक नजरिये से इन आंकडों को भी हमने देखना नहीं चाहिए लेकिन मैं दो बाते कहना चाहूँगा इसको लेकर एक बात पहलाव के रफतार क जो अभी अपन कह रहे थे कि ये एक लहर नहीं है पश्चमी योरप को लेकर एक लहर नहीं है यहां तहां जहां तहां जो छोटे-छोटे इस्थानिक विसफोट हो रहे हैं उन विसफोटों के फैलाव की रफतार की बात है तो उसमें अगर हमारे देश में एक जगह से विस्फोर्ट का फैलाव घीरे हो, तो फिर किसी एक दिन देश वियापी आंकड़े बहुत बड़े नहीं होंगे, लेकिन कई हफ्तों महिनों तक ये फैलाव, ये संक्रमण जारी रहेगा, लेकिन एक विस्फोर्ट से दूसरे विस्फोर्ट तक जाने का समय अगर बहुत कम ह लेकिन पूरे देश में संक्रमन का अवधी थोड़ा कम हो जाएगी तो यह पहला मुद्दा दूसरा मुद्दा यह है कि जब वल्ड हल्थ और्गनाइजेशन कहती है कि आदे से ज्यादा आबादी बाधित हो जाएगी तो वो बाधित का मतलब संक्रमन से जोड़ते हैं बीमारी से नहीं ओमिक्रोन की नसल के लोको लेकर अभी पूरे सबूर जो सामने आ रहे हैं वो बार-बार यह कहते हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर ओमिक्रोन की बाधा ओमिक्रोन नसल का संक्रमन कोई लक्षन पैदा नही यह तो पहली की नसलों के बारे में भी सही है लेकिन उनसे भी ज्यादा ओमिक्रॉन नसल को लेकर सही है तो इसलिए यूँ नहीं है कि आधी जन्ता हस्पतालों में दाखिल होगी यूँ है कि संक्रमन आधी जन्ता में चंद हफ्तों महीनों में प्हेल सकता है और वो उतनी डरावनी बात नहीं है जितनी डरावनी अपन सोचते हैं जब अपन संक्रमन को बीमारी के बराबर मानते हैं वैसा ना मानते हैं पहले की भी जो आक्ड़े थे कि करीब 5-6 गुना शायद असिंटमाटिक केस थे सिर्फ 20 परसंट 15 परसंट ही केस ऐसे हैं जो की लक्षन पैदा कर रहे थे यह तो पहले की भी आक्ड़े हैं आप कहरें ओमिक्रॉन में शायद यह और ज्यादा है कि ज्यादा असिंटमाटिक केस हैं पर इसको अगर देखें अमरीका का केस अगर देखें आप तो उस पर हम देख रहे हैं कि पहले से काफी ज्यादा इंफेक्शन बढ़े हैं करीब पीछले जो उनकी वे भी मैं कह रहा हूं संक्षिप्ट करने के लिए इससे इस वक्त की पीग जो है उससे काफी ज्यादा आगे जा रही है अब अस्पताल में जितने लोग दाखिला हुए थे पीछले बार उससे इस वक्त उससे भी ज्यादा लोग अस्पताल में दाखिला हो रहे हैं मतलब संख्या अगर बहुत बढ़ जाती है पीछले पीक के मताबिक तो अस्पतालों मे जितने लोग दाखिला होंगी उनकी संख्या भी बढ़ेगी हलांकि 100 प्रतिशत में उनकी संख्या शायद कम होगी पीछले बार से इबात सही है पर अगर 200 हो जाती है फीस्ति पीछले बार की अपेक्षा में तो अगर वो आंक्रे आते हैं हमारे सामने तो संख्या काफी बढ रहा है चाहे दिल्ली हो चाहे गुंबाई हो चाहे कलकत्ता हो पर एक बात है हमने यह भी देखा है कि पीछले बार serious cases होते हैं करीम दो हफ्ते बार और मौत की आकनेचे बढ़ते हैं उससे भी दो थी धाते बार तो इसी लिए अभी भी इसको एदे फिंगर्स क्रॉस्ट पर अमरीका में वो लैग दिखने को मिल रहा है और उसके साथ साथ हस्पताल में दाकला भी काफी तेजी से बना है तो इसको देखते हुए हमारे हस्पतालों के बारे में हमारे क्या राय होनी चाहिए हमको क्या करना चाहिए और हस्पताल में क्या इस वक्त हमारे पास स्टाफ हो भी बीमार खुलेंगे तो स्टाफ के हालात क्या होगी उसके बारे में अगर आप पूछ बताएं क्या हमें करना चाहिए तो दो-तीन मुद्धे इसमें सोचने लाइग है प्रभी पहली बात यह है जैसा आपन ऑस्तालों में दाकिल होने वालों की संख्या बहुत बढ़त इसमें कोई शक नहीं है उन taxi पूरी पूरी तैयारी रखनी चाहिए यह वी पहली बात दूसरी बात वो सब तयारियां एक ही वक्त में जरूरी नहीं होंगी जैसा कि हमने कहा ये अलग-अलग लह रही हैं तो इस्थानिक तोर पर तयारियां करने के लिए वक्त चाहिए, मुहलत चाहिए अब सवाल ये उठता है कि कैसे इस्थानिक तोर पर जाने कि कब तयारियां शुरू करनी चाहिए क्योंकि तयारियां करने के लिए कुछ कदम होंगे एक कदम पर प्राथमिक तयारियां करो दूसरी कदम पर जोर शोर से तयारियां करो तो प्राथमिक तैयारियां तो पूरे देश में करनी चाहिए लेकिन आपको मालूम कम पड़े के आपके स्थानिक सरकार के परिक्षेत्र में ओमिक्रॉन के आंकड़े ओमिक्रॉन के मतलब कोविद के आंकड़े बढ़ने लगे हैं तो इसलिए जांचे जरूरी है ना सिर्फ जांचों का आंकड़ा जरूरी है स्थानिक तौर पर हस्पताल में दाखिल होने वाले लोगों को लेकर सही आंकड़े दिन बदिन कठिक करने चाहिए सरकार पर प्रशासन तक पहुँचने चाहिए जो लोग इन आंकड़ों को देख कर उनका अविशलेशन कर रहे हैं और उसके आधार पर सरकारों को सला मश्वरा कर रहे हैं उन तक पहुँचने चाहिए और साफ कहें तो हम जनता तक पहुँचने ही चाहिए तो स्थानिक तोर पर दिन बद दिन हस्पिताल में दाखिल होने वाली लोग इंटेंसिव केर में अतितक्षता विवाग में दाखिल होने वाली लोग मरीज इनके जो आंक्डे हैं उनका कठा करना और वो पूरी पारदर्शिता से प्रकाशित करना बिल्कुल ज़रूरी है मैं बार-बार कहता हूँ स्थानिक तोर पर निर्णे प्रक्रिया और प्रणालिया बनाने के लिए कि आज कल भी देख रहे हैं सरकार की जो आंक्डे आते हैं उसको दी जाती है किते लोग सारे पूरे एपिडेमिक की दौरान किते लोग बिमार पड़े किते लोग ठीक हो गए उन आक्ड़ों को इस वक्त कोई जरूरत नहीं है जब इतिहास लिखेंगे उनकी जरूरत पड़ेगी इस वक्त जानने की जरूरत है पीछले दिन किते लोग पॉजिटिव निकले पॉजिटिविटी रेशियो क्या है क्या किते टेस्ट हम कर पा रहे हैं किते लोगों पे जो लक्षन दिखाई जिनमें पड़ रहा है और इसके साथ साथ हस्पताल की स्थिति क्या है कितने बेड्स है कितने आईसीउ बेड्स है कि इतने oxygen beds है इसके बारे में जो हमारी आंकडे अगर सामने आएंगे तो हम ज्यादा आसानी से इसकी तैयारी कर पाएंगे हम समझ पाएंगे कि हमारी दिशा क्या होनी चाहिए और हमें क्या-क्या सुविट क्या-क्या से क्या कहेंगे सावधानी बरत नीच चाहिए अगर कि स्थेथी खराब हो रही है तो घर में बैठी है घर से काम कीजिए ज्यादा बाहर मत्रिक लिए जिनको निकलना है वो तो खेर कुछ करी नहीं सकते उसके बारे में फ्रंट-लाइंग वर्कर्स हैं हेल्थ वर्कर्स हैं पर दूसरे लिए हम मैं और सतीजी तूं जैसे तो ह एक वो सूत्रा मॉडल DST super model के नाम से कीष्ले बार था्त अब उसको न्या नामकरंद सूत्रा मॉडल करके पेश किया जा रहा है तो वही model तो इसके बारे में भी जो एक कह रहे हैं है कि दिन तक यह कम हो जाएगा यह को जाएगा इसके बारे Bu answering क्या कहना क्योंकि यह सब मॉडल्स ज्यादा तर जगहों पे जो इस्तेमाल कर रहे थे वह चुप पड़ गए इसको देखते हुए कि मॉडल की प्रेडिक्शन मॉडल की भविश्यवानी है कहीं भी सही नहीं निकलता है क्योंकि सिर्फ एक हफ्ता दो हफ्ते की सिर्फ हम डार पर बहुत यकीन ना करें तुह हमारे लिए सही होगा सावधानी परते क्योंकि जैसा कि आप कह रहे हैं जो मॉडल्स की भविश्यवानी है हफ्ते-दस दिन के लिए सही निकलने की कोई संभावना है उसके आगे तो कुछ कह नहीं सकते बिलकुल थोस निशकर्श निकलते ह हैं उन सब मॉडल्स से दूसरी बात मॉडल्स को लेकर है कि मॉडल्स में आंकड़े जितने बड़े होते हैं उतनी उनकी भविश्यवानी खरी निकलने की पहले हफ्ते-दस दिन में भी कोई संभावना ज्यादा होती है इसका मतलब यह है कि इस्थानिक स्तर पर जहां पे ह में नेतिया बनाने के लिए भविश्यवानी की जरूरत बहुत ज्यादा है उस स्थानिक स्तर पर मॉडल्स की जो भविश्यवानी है उस पे विश्वास करना और पेचिदा होने लगता है यानि कि मॉडल्स उस स्तर पर कम काम करते हैं जिस स्तर पर मॉडल्स की यह भी मुद्दा अपन्हे मॉडल्स को लीकर ध्यान में रखना चाहिए और इसलिए मॉडल्स को नजरंदाज ना करें लेकिन मॉडल्स पर पूरा भरोसा करके राष्ट्रव्याप्य मॉडल्स पर पूरा भरोसा करके इस्थानिक नीदिया बनाओ ये तो कोई बात ही नहीं रहे बनी ना पुर सही बात है और हमारे दर्शकों के लिए बताना चाहेंगे कि यह मॉडल्स जो सुत्रा मॉडल के नाम से पेश किया जा रहा है उसमें प्रकुसर अजरवान ने खुद कहा है इसमें कोई एपिडियमियोलोजी नह आज की देखते हैं कि क्या बारिश हुआ है नहीं अब कल की बारिश के बारे में बात करते हैं कोई н उपर निर्भरित है, वह नहीं बता सकते यहीं हमारे बहूत बार हमने आपके सामने पेश किया है और सूत्रा मॉडल की प्रेडिक्शन हिंदुस्तान में ये होगा दो हफ़ते बाद इन हफ़ते बाद इस पे कोई भरोसा नहीं है हलाकि अगर वो कहते कि बुम्बाई में ये होगा तो शायद उसमें थोड़ा सा ज्यादा हम इश्वास कर सकते हैं सती धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए और हमारे दर्शकों को कहेंगे जिए हमारी वेब साइट में आईएगा हमारे वीडियो देखिएगा वीडियोस देखिएगा इस विशह पर आद दूसरे विशह होगे आज के लिए इतना ही नमस्शकार